नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दिल्ली में हुए डीटीसी बसों में मार्शल उनकी भर्ती को लेकर घोटाले पर भारतीय जनता पार्टी ने दिल्ली के उपराज्यपाल वीके सक्सेना से की है शिकायत और साथ में सौंपे हैं तमाम दस्तावेज जो कि जुड़े हुए हैं इस घोटाले से। आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी के आज जो दिल्ली में आठ विधायक हैं वो लगातार दिल्ली की Arvind Kejriwal सरकार के ऊपर हमला करते हुए दिखाई दे रहे हैं, चाहे फिर वो घोटाला कोई भी कोई भी हो। दिल्ली में डीटीसी बसों में घोटाला या फिर शराब नीति, तमाम ऐसे घोटाले हैं जो Arvind Kejriwal के निकलकर सामने आ रहे हैं। और इसी बीच भारतीय जनता पार्टी के विधायक विजेंद्र गुप्ता ने भी डीटीसी बसों में जो मार्शल भर्ती को लेकर बड़ा घोटाला हुआ है, दस हजार मार्शलों की भर्ती को लेकर जो घोटाला सामने आया है, विजेंद्र गुप्ता जो कि भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं, उन्होंने वीके सक्सेना दिल्ली के उपराज्यपाल से मिलकर मुलाकात की है और आरोपियों के ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई की मांग की गई है, है विजेंद्र गुप्ता की तरफ से। इसी के साथ हम आपको ये भी बता दें कि उन्होंने ये भी खुलासा किया है कि दिल्ली सरकार ने डीटीसी बस बसों में मार्शल की भर्ती में भारी घोटाला किया है। दो दो लाख रुपए लेकर भर्ती की गई है, फर्जी दस्तावेज सर्टिफिकेट सब पकड़े गए हैं और जो भी फर्जी दस्तावेज मिले हैं मार्शलों की भर्ती को लेकर, ये तमाम दस्तावेज आज दिल्ली के उपराज्यपाल वीके सक्सेना सौंप दिए गए हैं विजेंद्र गुप्ता की तरफ से। और इसी पूरे मामले को लेकर विजेंद्र गुप्ता ने मांगा है जवाब दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal, deputy CM Manish Sisodia और इसी, और इसी के साथ ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर से भी जवाब मांगा गया है कैलाश गहलोत से। देखना अहम रहेगा जो Arvind Kejriwal लगातार अपने नेताओं को बचाते हुए नजर आते हैं, आज वो इस डीटीसी बसों में हुए घोटाले को लेकर क्या कहेंगे, क्योंकि जिस तरीके से ये जो बड़ा मामला निकलकर सामने आया है कि भारतीय जनता पार्टी के पूर्व अध्यक्ष और विधायक विजेंद्र गुप्ता ने उपराज्यपाल से मिलकर मुलाकात की है। मार्शल भर्ती का जो घोटाला है इसके पूरे दस्तावेज सौंपे गए हैं और इसी के साथ उन्होंने मांग की है कि कड़ी से कड़ी सजा उन लोगों को हो। विजेंद्र गुप्ता ने 3 सितंबर 2019 में दिल्ली सरकार द्वारा डीटीसी बसों में 10,000 मार्शलों की भर्ती प्रक्रिया में हुए फर्जीवाड़े की जांच के लिए भ्रष्टाचार निरोधक शाखा में शिकायत दर्ज कराई थी। उस पर संज्ञान लेते हुए 24 जनवरी 2020 को भ्रष्टाचार निरोधक शाखा द्वारा एफआईआर दर्ज की गई थी। और इसी के साथ विजेंद्र गुप्ता ने शिकायत में लिखा था कि दूसरे राज्यों के निवासियों के फर्जी पते पर आधार कार्ड बनाने के तुरंत बाद 460 लोगों की ट्रेनिंग बिना विभाग को सूचित किए बिना और उनको सर्टिफिकेट बांटे गए हैं और उसी के बाद इन लोगों को यहाँ पर भर्ती किया गया है। और ताज्जुब की बात यह है कि जितने भी लोगों की भर्ती की गई है, जिनसे दो दो लाख रुपए की कमीशन ली गई है, ये तमाम जो लोग हैं वो राजस्थान से रखते हैं संबंध और हैं राजस्थान के रहने वाले। इतना ही नहीं बल्कि विजेंद्र गुप्ता जो कि भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं, उन्होंने ये भी आरोप लगाया कि दिल्ली सरकार ने मार्शलों की भर्ती में बड़ा घोटाला किया है और मिली भगत से प्रत्येक उम्मीदवार से दो लाख रुपए की रिश्वत ली गई है। उन्होंने एलजी से मांग की है कि इस पूरे मामले पर गंभीरता से जल्दी से जल्दी एक्शन लिया जाए और तमाम जो गुनहगार हैं, जो अपराधी हैं, उन लोगों को सजा दी जाए। गुप्ता ने कहा कि डीटीसी बसों में दस हजार मार्शलों की भर्ती के नियमों का घोर उल्लंघन किया गया है। मार्शलों की भर्ती के लिए कोई भी विज्ञापन प्रकाशित नहीं किया गया। यहां तक कि मार्शल पद हेतु आवेदकों से आवेदन भी नहीं मांगे गए। इस घोटाले में एससी, एसटी आदि को मिलने वाले पदों को भी सुरक्षित नहीं किया गया है, जो संविधान का उल्लंघन है। यहां तक कि स्थानीय उम्मीदवारों को मिलने वाली प्राथमिकता को भी ताक पर रख दिया गया है। इस तरीके से दिल्ली के मुख्यमंत्री और दिल्ली की जो सरकार है, उन्होंने हजारों युवाओं के साथ, उनके रोजगार के साथ ये उनके जो रोजगार का जो अधिकार है उसका हनन किया गया है। और इसीलिए Arvind Kejriwal, Manish Sisodia और जो उनके ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं कैलाश गहलोत को इस पूरे मामले पर जवाब देना पड़ेगा। और अब देखना भी अहम रहेगा कि जिस तरीके से अब अगर हम बात करें दिल्ली के उपराज्यपाल वी के सक्सेना की, तो वो अब जिस तरीके से एक्शन फॉर्म में नजर आते हैं, हर छोटी से छोटी चीज पर दिल्ली के उपराज्यपाल संज्ञान ले रहे हैं, चाहे फिर वो अमानतुल्लाह खान का मामला हो या फिर aam aadmi party सरकार के तमाम वो विधायक हों जिन्होंने एलजी यानी कि वी के सक्सेना को ही घेरने की कोशिश की थी और कहा था कि उन्होंने भ्रष्टाचार किया है, उन लोगों के ऊपर भी जांच के निर्देश दिए गए थे वी के सक्सेना जो कि दिल्ली के उपराज्यपाल हैं। अब देखना अहम ये रहेगा कि कब तक दिल्ली के उपराज्यपाल वी के सक्सेना इस पूरे मामले पर संज्ञान लेते हैं, क्योंकि जहां एक तरफ शिकायत की गई है, तमाम चीजों का उल्लेख किया गया है भारतीय जनता पार्टी के विधायक विजेंद्र गुप्ता की तरफ से, तो वहीं दूसरी तरफ उन्होंने इस पूरे फर्जीवाड़े से, इस घोटाले से जो कि दस हजार मार्शलों की भर्ती के से जुड़ा हुआ है और जिस तरीके से दिल्ली की डीटीसी बसों में ये बड़ा घोटाला हुआ है, इसके सारे जो सबूत हैं वो सौंप दिए गए हैं। तो इस बात काफी ज्यादा अहम हो जाती है कि कब तक एक्शन लेंगे वी के सक्सेना जो कि दिल्ली के राज्यपाल हैं, और किस तरीके से कौन सी जो एजेंसी है वो लगाई जाएगी और कौन से नेता के ऊपर अब चढ़ने वाला है केंद्रीय एजेंसियों का शिकंजा। क्या वो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर कैलाश गहलोत तो नहीं है? जिस तरीके से लगातार डीटीसी बसों में कभी घाटे की खबर आती है तो कभी आरटीआई से होते हैं बड़े ही खुलासे, और आज तो मार्शलों की भर्ती को लेकर भी आ गया है एक ये नया बड़ा खुलासा कि किस तरीके से फर्जी सर्टिफिकेट देकर और बिना ट्रेनिंग के मार्शलों की भर्ती की गई है aam aadmi party सरकार के द्वारा, जिसको लेकर आज भारतीय जनता पार्टी के जो विधायक हैं वो लगातार हमलावर हैं दिल्ली सरकार के ऊपर। ये पहली बार भी नहीं है कि इस तरीके से जो निशाना है वो साधा गया हो aam aadmi party सरकार के ऊपर। इससे पहले भी डीटीसी बसों में जो घोटाला हुआ है, फर्जीवाड़ा निकलकर सामने आया है, उसको लेकर दिल्ली भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष adesh gupta भी कई बार निशाना साध चुके हैं और लिकर पॉलिसी को लेकर भी हमें भारतीय जनता पार्टी कई बार रोडों पर नजर आई है। जिस तरीके की चीजें हमने देखी थी कल कि कैसे भारतीय जनता पार्टी के आठ विधायक पहुंचे थे दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को ऑटो रिक्शा गिफ्ट करने, और एक नहीं बल्कि पांच ऑटो गिफ्ट करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के तमाम विधायक गए थे भारत दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal के लिए। जिस तरीके से अभी चार से तीन दिन पहले एक वीडियो सामने आया था गुजरात के अहमदाबाद से कि चुनाव प्रचार करने के दौरान दिल्ली के मुख्यमंत्री कर रहे थे एक ऑटो वाले के घर खाना खाने की जिद, और जब उन्हें सिक्योरिटी ने जाने नहीं दिया, जो सुरक्षा तैनात थी, जो सुरक्षा बल थे, उन्होंने कहा कि हम इस तरीके से आपको ऑटो में नहीं बैठने दे सकते, ये आपकी सुरक्षा का सवाल है। तो Arvind Kejriwal ने कहा कि मुझे आपकी सिक्योरिटी नहीं चाहिए, मुझे आपकी सुरक्षा नहीं चाहिए, मैं जनता के बीच का नेता हूं, मुझे जनता के बीच में जाने दीजिए। इस पूरे कारण को लेकर भारतीय जनता पार्टी की तरफ से साधा गया था दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal के ऊपर निशाना और कहा था कि इस तरीके से गुजरात में जनता को मूर्ख बनाने से कुछ नहीं होगा। Arvind Kejriwal जी, अगर आपको जनता के बीच ही जाना है तो शुरुआत आप दिल्ली से कीजिए। जिस तरीके से आपने सरकार बनाने की शुरुआत भी दिल्ली से की है, दिल्ली की जनता ने पहले आपके ऊपर भरोसा दिखाया था। जिस तरीके से 2015 के बाद से आपकी दिल्ली में सरकार है, तो फिर आखिरकार दिल्ली में Arvind Kejriwal क्यों नहीं जाते हैं जनता के बीच में? तमाम ऐसे सवाल हैं जो आज भारतीय जनता पार्टी की तरफ से पूछे जा रहे हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal से, चाहे फिर वो लिकर पॉलिसी का घोटाला हो, आबकारी नीति हो या फिर Manish Sisodia, सत्येंद्र जैन से जुड़े हुए तमाम मामले हैं। और अब डीटीसी बसों को एक तरफ घोटाला तो वहीं दूसरी तरफ घाटा और अभी तीसरी तरफ मार्शलों की भर्ती को लेकर भी पूछे जा रहे हैं सवाल। खैर, इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।